नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों, आपके लिए हम 100 gk के वन लाइनर लेकर आ गए हैं और ये पिछले 30 साल से हर एग्जाम में बार बार आ रहे हैं। ये क्वेश्चन 100 के 100 याद कर लेना, हो सकता है 3-4 क्वेश्चन इसमें से आपको एग्जाम में फंस जाएं। सिर्फ 100 क्वेश्चन है और हो सकता है 3 से 4 एग्जाम में फंस जाएं, इसलिए अच्छे से ये क्वेश्चन आपको याद करना है, लगा लेना है। हम करेंगे इस वीडियो को बिना देर के स्टार्ट। सबसे पहले यदि आपको रोज ऐसी सुपरफास्ट वीडियो चाहिए, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, शिद्दत से पढ़िए, 100 के 100 याद हो जाना चाहिए। पहला क्वेश्चन है आपका कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारे जाने वाला अंतिम जो है मौर्य शासक कौन था? तो बृहदत्त आखिरी मौर्य शासक था जिसको पुष्यमित्र शुंग ने मारा था। क्वेश्चन नंबर 2 में पूछा गया है कि एक पुस्तक है जिसका नाम है हुमायूं नामा, ये किसने लिखी है? तो पुस्तक जो हुमायूं नामा है इसको लिखा है आपका गुलबदन बेगम ने। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 3, इसमें बत-, पूछा गया आपसे कि शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा शेर शाह सूरी का मकबरा सासाराम जो कि बिहार में पड़ता है स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते शब्द जो लिया गया है ये आपका मुंडकोपनिषद से लिया गया है, सत्यमेव जयते शब्द। अगला क्वेश्चन है कि किस वर्ष में भारत ब्रिटिश राज्य के सीधे नियंत्रण में आ गया था? तो भारत ब्रिटिशर्स का गुलाम हो गया था अठारह सौ सत्तावन में, कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट एक साल बाद अठारह सौ सत्तावन में जैसे ही क्रांति खत्म हुई थी उसके बाद गुलाम हो गए थे। उसके पहले ईस्ट इंडिया कंपनी राज करती थी भारत पर। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है? तो सिक्किम राज्य जो है इसमें फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज लाइक कर दो। हम आपके लिए इतने सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आए हैं कि इसमें से 4 से 5 क्वेश्चन आपको एग्जाम में फंस सकते हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। और अगला क्वेश्चन पढ़ो कि किस वर्ष लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का आदेश दिया था? तो 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रपिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो याद रखना भारत के अंदर राष्ट्रपिता के रूप में <clears throat> मोहनदास करमचंद जी को जाना जाता है। भारत के किस भाग में जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर स्थित हैं? तो भारत में जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर ये आपके माउंट आबू क्षेत्र में स्थित है, याद रखिएगा। टीपू सुल्तान के शासनकाल में उनके राज्य मैसूर की राजधानी क्या थी? तो टीपू सुल्तान जब राज्य करते थे तो उनका राज्य था मैसूर और मैसूर की राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम। किसने बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया? तो याद रखिएगा बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया था महात्मा गांधी जी ने। अगला क्वेश्चन है कि किस पुस्तक का अनुवाद रज़मनामा के रूप में किया गया था? तो रज़मनामा नामक जो पुस्तक बनाई गई थी यह महाभारत का अनुवाद था, याद रखिएगा। किस आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी जी ने 1930 में की थी? तो महात्मा गांधी जी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू किया था, स्टार्ट किया था।
महात्मा गांधी जी और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों के गुरु कौन थे? तो याद रखना, महात्मा गांधी जी और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों के गुरु जी थे गोपाल कृष्ण गोखले। भारत के प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व किसने किया था? तो भारत में सबसे पहला जो पिछड़ा वर्ग आयोग बना था उसका नेतृत्व किया था काका कालेलकर जी ने। अगला क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो रामकृष्ण मिशन जो था आपके, इसके संस्थापक थे स्वामी विवेकानंद जी। अगला क्वेश्चन है कि कुल कितने वेदांग हैं? तो याद रखिएगा वेदांगों की संख्या है आपकी छह। अगला क्वेश्चन है कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? तो बृहदत्त तो आखिरी मौर्य शासक था। निम्नलिखित में से कौन सा नंद वंश का आखिरी शासक था? तो धनानंद नंद वंश का आखिरी शासक था, याद रखिएगा। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी क्या थी? तो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी थी पाटलिपुत्र। डैश का गोल गुंबज मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। तो याद रखना बीजापुर में है आपका गोल गुंबज, गोल गुंबज, और ये किसका मकबरा है? तो मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। भारत में वैदिक सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो भारत में वैदिक सभ्यता सरस्वती नदी के किनारे विकसित हुई है। डैश ने जलियांवाला बाग सामूहिक हत्याकांड के विरोध में अपनी नाइट हुड की उपाधि त्याग दी थी। रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने अपनी नाइट हुड की उपाधि त्याग दी थी जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी जी किस राज्य की पहली मुख्यमंत्री बनी थी? तो सुचेता कृपलानी जी उत्तर प्रदेश राज्य की पहली जो है मुख्यमंत्री बनी थी। महाबलीपुरम में पंच रथों का निर्माण किस राजवंश ने कराया था? तो याद रखना महाबलीपुरम में पंचरथ जो बने थे इसका निर्माण पल्लव वंश के राजाओं के द्वारा करवाया गया था। गदर या गदर पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो गदर पार्टी जो बनी थी 1913 में गदर पार्टी का निर्माण हुआ था। किस शहर में झांसी की रानी जी का समाधि स्थल है? तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जी थी और उनका समाधि स्थल है ग्वालियर में। निम्नलिखित में से किसने 1925 में काकोरी लूट संयंत्र रचा था? तो 1925 में काकोरी ट्रेन लूट संयंत्र रचा था राम प्रसाद बिस्मिल जी और अशफाक उल्लाह खान ने। विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ? तो विक्रम संवत जो ईसा पूर्व संतावन में प्रारंभ हो गया था। मेहरुन्निसा जिसे नूर जहां के नाम से जाना जाता था किसकी पत्नी थी? तो नूर जहां के नाम से जाना जाता था, नूर जहां जहांगीर की पत्नी थी। चौसा का जो युद्ध हुमायूं और किसके बीच में हुआ था? तो चौसा का युद्ध हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच में लड़ा गया था। तृतीय आंग्ल मैसूरी युद्ध के दौरान बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? तो तीसरे आंग्ल मैसूरी युद्ध के दौरान जो बंगाल था उसके गवर्नर जनरल थे आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, लॉर्ड कॉर्नवालिस याद रखना नाम।
शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्री परिसर को किस नाम से जाना जाता था? तो शिवाजी महाराज, छत्रपति शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्री परिसर को अष्ट प्रधान कहा जाता था। धर्मराज रथ स्मारक कहाँ स्थित है? तो धर्मराज रथ जो स्मारक है ये आपका महाबलीपुरम में स्थित है, याद रखना। रथ मंदिर जो है वो है आपके महाबलीपुरम और ये तमिलनाडु में पड़ता है। निम्नलिखित में से कौन अठारह सत्तावन के विद्रोह से संबंधित नहीं था? तो भगत सिंह जी का संबंध अठारह सत्तावन के विद्रोह से नहीं था। अच्छा, आपको कमेंट करके बताना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहां से चालू हुआ था, किस शहर से अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था वो चालू हुआ था, कमेंट करके आपको बताना है। जैन दर्शन के अनुसार जीन या जीना शब्द का अर्थ क्या होता है? तो जिन शब्द का अर्थ या जीना शब्द का अर्थ विजेता होता है। स्वराज पार्टी की स्थापना जो है किसके द्वारा की गई थी? तो जो स्वराज पार्टी बनी थी इसकी जो स्थापना की गई थी ये की गई थी आपकी मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास जी के द्वारा। कौन सा विद्वान आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से संबंधित है? तो आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से जो संबंधित है वो है आपके दयानंद सरस्वती जी। ये आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, आईने अकबरी जो है इस पुस्तक की जो है इस पुस्तक का लेखक कौन है? तो आईने अकबरी जो पुस्तक है इसके लेखक हैं आपके अबुल फजल। अगला क्वेश्चन है कि समाजवाद का जयप्रकाश नारायण संग्रहालय ये कहां पर स्थित है? तो समाजवाद का जयप्रकाश नारायण संग्रहालय ये आपका लखनऊ में स्थित है। ब्रिटिशों के साथ अलीनगर की संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? तो ब्रिटिश के साथ अलीनगर की जो संधि थी इस पर जो हस्ताक्षर किए गए थे ये सिराजुद्दौला के द्वारा किए गए थे हस्ताक्षर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने दीन ए इलाही को स्टार्ट किया, आरंभ किया? तो याद रखना दीन ए इलाही को स्टार्ट किया था अकबर के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी जातक कथाएं अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्ति कलाओं से संबंधित हैं? तो अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्ति कलाओं से आ, कौन सी कथाएं? तो जातक कथाएं संबंधित हैं अजंता गुफा से। ठीक है, मैंने आंसर ही पढ़ दिया था। अगला क्वेश्चन है कि किस नदी को वैदिक काल में पुरुषणी या पारुषणी नदी कहा जाता था? तो याद रखना रावी नदी को जो है पारुषिणी नदी या पुरुषणी नदी कहा जाता था वैदिक काल में। अगला क्वेश्चन है, अली वर्दी खां की मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब कौन बना? तो अली वर्दी खां की मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला बना था। किंग जॉर्ज पंचम ने किस वर्ष में भारत का ताज ग्रहण किया था? तो किंग जॉर्ज पंचम ने 1911 में भारत का ताज ग्रहण किया था। इब्ने बतूता ने किसके शासनकाल में भारत का दौरा किया था? तो इब्ने बतूता जो आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। सुरकोटदा का पुरातात्विक स्थल किस राज्य में स्थित है? तो सुरकोटदा का पुरातात्विक स्थल ये आपका गुजरात राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि किस पुरातात्विक स्थल पर गर्त आवासों का प्रमाण मिला है? तो गर्त आवासों का प्रमाण मिला है आपका बुर्ज होम पर।
प्रसिद्ध चिकित्सक जीवक की नियुक्ति किसके दरबार में हुई थी? तो जीवक की जो नियुक्ति हुई थी ये बिंबिसार के दरबार में हुई थी। छद्म नाम रख के भानु सिंह नाम एक छद्म नाम रख के जो है लेखन का प्रयोग किसने किया? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना एक नाम रखा था भानु सिंह। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के किस नेता को ग्रैंड ओल्ड मैन की संज्ञा दी जाती है? तो याद रखना, ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। पाकिस्तान के किस प्रांत में प्राचीन सभ्यता का स्थल मोहनजोदाड़ो स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो जो स्थित है ये आपका पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। उड़ीसा में जौगढ़ में कौन सा ऐतिहासिक स्थल स्थित है? उड़ीसा की बात हो रही है जौगढ़, तो उड़ीसा में जौगढ़ है और यहां पर आपको अशोक का शिलालेख अभिलेख स्थल मिलेगा। तीसरी बौद्ध संगति किस शहर में आयोजित हुई थी? तो तीसरी बौद्ध संगति हुई थी आपकी पाटलिपुत्र में आयोजित। आपको क्वेश्चन दे रहा हूं, कमेंट करके बताना है आप में से जिस जिसको पता है कि पहली बौद्ध संगति और आपकी दूसरी बौद्ध संगति, पहली बौद्ध संगति और दूसरी बौद्ध संगति ये कहां पर आयोजित हुई थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। देखते हैं आप में से किस किस को पता है पहली बौद्ध संगति और दूसरी बौद्ध संगति, ठीक है, ये कमेंट करके बताइएगा, देखते हैं किस किस को आपको पता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में आपका स्टार्ट हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि अली वर्दी खां को बंगाल के बाद बंगाल का नवाब कौन बना था? तो अली वर्दी खां के बाद बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला बना था। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर राष्ट्रकूट राजवंश के द्वारा बनवाया गया है? तो राष्ट्रकूट राजवंश के द्वारा कैलाश मंदिर का निर्माण हुआ था। कैलाश मंदिर। भारत का तोता या तोताए हिंद किसको कहा जाता है? तो भारत का तोता या तोताए हिंद अमीर खुसरो को कहा जाता है। अमुग्ध माल्यद का लेखन किसने किया था? तो अमुग्ध माल्यद जो था इसका लेखन कृष्णदेव राय जी के द्वारा हुआ था। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच कौन सी लड़ाई हुई थी? तो तराइन की लड़ाई हुई थी मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान जी के बीच। गोल गुम्बद भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गोल गुम्बद ये आपका कर्नाटक में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 19वें सत्र का अध्यक्ष कौन था? तो लाल मोहन घोष ये 19वें सत्र के अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। आईने अकबरी के लेखक कौन थे? तो आईने अकबरी जो लिखी गई है, आईने अकबरी लिखी गई है अबुल फजल के द्वारा। किस किसने चार मीनार बनवाई थी? तो चार मीनार जो बनवाई थी वो बनवाई थी आपकी कुली कुतुब शाह ने। अगला क्वेश्चन है कि शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहां पर है? तो शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनकी दरगाह आपकी जो पड़ती है ये पड़ती है आपकी दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है कि 1924 मैं कांग्रेस के बेलगाम सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो एम के गांधी जी बेलगाम सम्मेलन के अध्यक्ष थे, याद रखिएगा। कौन सा राजवंश कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा स्थापित किया गया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा आपका गुलाम वंश को स्थापित किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। प्राचीन पुस्तकों में से बाणभट्ट ने किस पुस्तक का लेखन किया है? तो प्राचीन पुस्तकों में से बाणभट्ट जो है उन्होंने कादम्बरी का लेखन किया है। सिख धर्म के पांचवें गुरु कौन थे? तो सिख धर्म के पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव जी। किस घटना ने लॉर्ड कर्जन, किस घटना का संबंध लॉर्ड कर्जन से है? तो बंगाल विभाजन का जो संबंध है वो लॉर्ड कर्जन से है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पहला किला बनवाया था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक किला बनवाया था। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो जो पूना समझौता हुआ था उस पर हस्ताक्षर हुए थे आपके 1932 में। अगला क्वेश्चन देखिए, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? तो याद रखने, याद रखना है आपको कि दुआर्ते बारबोसा जो था ये पुर्तगाली नागरिक था। दुआर्ते बारबोसा ये पुर्तगाली नागरिक था, ये वाला आपका युग्म सही है। किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है? तो भारतीय शासन अधिनियम 1919 को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। बारहवीं सदी के कर्नाटक में वीर शैव के अनुयायी कौन थे? तो बसवन्ना ये वीर शैव के अनुयायी थे बारहवीं सदी कर्नाटक में। प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे? तो प्राचीन भारत में यदि आप देखेंगे तो टोटल 16 शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे। लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? तो लाला लाजपत राय जी जो थे ये पंजाब नेशनल बैंक के संस्थापक थे आपके। निम्नलिखित में से किसको वेदांत कहा जाता है? तो वेदांत के नाम से आपका जो जाना जाता है ये उपनिषदों को जाना जाता है, वेदांत कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसे लोकनायक के रूप में भी जाना जाता है? तो याद रखना लोकनायक के रूप में जयप्रकाश नारायण जी फेमस है, जयप्रकाश नारायण जी को लोकनायक कहा जाता है। मोहनजोदाड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? तो याद रखना मोहनजोदाड़ो ये आपका सिंधु नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि चार महान सत्य की अवधारणा किस धर्म की देन है? तो चार महान सत्य की अवधारणा ये बौद्ध धर्म की देन है। अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन था? तो इस विद्रोह के दौरान बहादुर शाह द्वितीय मुगल सम्राट थे या बहादुर शाह जफर भी बोला जाता है, और इनको सबसे कमजोर मुगल सम्राट या अठारह सत्तावन की सबसे कमजोर कड़ी भी कहा जाता है। असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ था? तो 1922 में असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया था। हैंगिंग गार्डन ऑफ बेबीलोन किस प्राचीन संस्कृति से संबंधित है? तो हैंगिंग गार्डन ऑफ बेबीलोन ये आपका मेसोपोटामिया से संबंधित है। प्राचीन भारत में गांधार शैली की कला को किस वंश ने विकसित किया? तो गांधार कला की शैली कुषाण वंश के द्वारा विकसित की गई।
स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या था? तो स्वामी विवेकानंद जी के जो गुरु थे उनका नाम था रामकृष्ण परमहंस। गुरु नानक देव जी का जन्म कहां पर हुआ था? तो गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था आपका तलवंडी में। किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस जी को हरिपुर कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो हरिपुर कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में 1938 में चुना गया था। भारत में वास्तुकला की चार बाग शैली किसने प्रारंभ की? तो भारत में वास्तुकला की चार बाग जो शैली है ये प्रारंभ की गई थी मुगलों के द्वारा। चार बाग शैली मुगलों ने जो है इसको प्रारंभ किया था। किस किसान विद्रोह में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भाग लिया? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने बारदोली सत्याग्रह में भाग लिया था। Most important question. Jallianwala Bagh हत्याकांड या नृशंसता के खिलाफ किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। साम्राज्यवाद से पहले के काल में कैलिको के नाम से क्या जाना जाता था? तो कपास जाना जाता था कैलिको के नाम से। प्राचीन शासन के 280, फ्रांसीसी शासन के 280 वर्षों के बाद उन्नीस सौ चौवन में कौन सा क्षेत्र भारत का केंद्र शासित प्रदेश बना? तो पौंडीचेरी पर फ्रांसीसियों ने 280 साल जो है शासन किया था। निम्नलिखित पुस्तकों में से किस पुस्तक का लेखन वराह मिहिर ने किया है? तो वराह मिहिर के द्वारा बृहद संहिता लिखी गई है, याद रखना बृहद संहिता बहुत फेमस पुस्तक है। गौतम बुद्ध का जन्म जन्म कहां पर हुआ था? तो गौतम बुद्ध जी का जन्म जो हुआ था ये आपका लुम्बिनी में हुआ था। गौतम बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी में। जयपुर में स्थित हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो जयपुर में स्थित हवा महल का निर्माण सवाई प्रताप सिंह जी ने करवाया था। निम्नलिखित में से कौन सा धर्म भारत में उत्पन्न नहीं हुआ है? तो भारत में फारसी धर्म उत्पन्न नहीं हुआ है। शल्य चिकित्सा के जनक किसे कहा जाता है? तो शल्य चिकित्सा के जनक सुश्रुत को कहा जाता है। और आज का आखिरी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी जन्म जयंती पर राष्ट्रीय युवा महोत्सव मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा महोत्सव स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर मनाया जाता है। आपसे एक बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आपको कमेंट करके बताना है कि स्वामी विवेकानंद जी के गुरु का नाम क्या था। आपको इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि स्वामी विवेकानंद जी के गुरु का नाम क्या था। दोस्तों यदि आपको रोज ऐसे ही वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट करके बताइए, तो हम आपको रोज सौ सौ क्वेश्चन के वीडियो लाएंगे, ऐसे ही कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन। तो हमें कमेंट करके जरूर बताना किस किसने पूरा वीडियो देखा, अपना नाम जरूर लिखना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।